Welcome to excel world of knowledge मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करिएगा तकि मेरी excel की वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके Thank you so much Hi friends, Welcome back to my channel Excel World of Knowledge So दोस्तों, आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ एक formula जो serial number आपको हमेशा order wise देगा कि देखिए, जैसे ही, अगर मैं यहाँ पर filter लगाता हूँ मैं कोई भी एक, मैं एक दो country select कर लेता हूँ जैसे मैंने Canada select कर लिया, United States select कर लिया अब देखिए, अगर आप कभी भी data filter करते हैं तो आपके यहाँ पर serial number कभी भी sync में नहीं आएगा यह देखिए, यहाँ पर मेरा पिलकुल sync में आ रहा है 1, 2, 3, 4 and 5 अगर आप फिर और देखिए, मैं Australia select कर लेता हूँ Denmark select कर लेता हूँ, United States भी select कर लेता हूँ और यह देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 आप देख सकते हैं, यह serial number हमेशा sync में आएगा तो यह आपके लिए तब useful होगा अगर जैसे आपको कभी भी data किसी को forward करना हो कभी भी mail में attach करना हो तो आपको बार-बार serial number update करने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप data copy कर सकते हैं, mail में attach कर सकते हैं तो यह कैसे करते हैं, आज हम यही सीखेंगे तो चलिए friends, शुरू करते हैं चलिए, यह देखिए, मैंने यह आपके लिए एक data बनाया हुआ है उसमें मेरे पास यहाँ पर year है और आप देख सकते हैं उपर year लिखे हैं और कुछ values हैं अब मैं चाहता हूँ, यहाँ पर serial number आ जाए और जब भी मैं filter करूँ वो हमेशा 1, 2, 3, 4 ऐसे ही आए ascending order में आए तो यह आप कैसे कर सकते हैं मैं for the time being मैं नाम दे देता हूँ, serial number मुझे serial number चाहिए अब देखिए, मैं कौन सा formula apply करने जा रहा हूँ equals to subtotal, जी हाँ, subtotal apply करेंगे अब जब भी आप subtotal लिखेंगे, वहाँ पर बहुत सारे options आ जाएंगे आपके पास अब देख सकते हैं, बहुत सारे options आ गए है हम इसमें से हमें क्या चाहिए, count चाहिए, 1, 2, 3 तो हम count के लिए कौन सा use करना है, 3 तो हमने count के लिए 3 use कर लिया है, कि subtotal अब जो भी करेगा, तो हमें उसका count देगा मैंने count कर लिया, उसके बाद मैंने दे दिया, comma अब ये बोल रहा है, reference 1, तो मेरा reference 1 मैं किस से count लगाना चाहता हूँ? मैं top से, मैं first cell से count लगाना चाहता हूँ, तो मैंने B4 select कर लिया, ये देखिए, B4 आगया, अब मैं हमेशा ये ही चाहता हूँ कि इस से जब भी नीचे जाए, वो मुझे count देता हूँ जाए, तो मैं B4 को freeze कर दूँगा, F4 दबाएंगे, तो B4 freeze हो जाएगा, तो जैसे ये आपने B4 freeze किया, उसके बाद आपको colon प्रेस करना है, shift और colon, ये देखिए, दो dot जो होते, आपको ये प्रेस करना है, उसके बाद ये देखिए, अब आप कहीं भी click मारेंगे, आपकी value drag होती रहेगी, क्योंकि आपने colon प्रेस किया हुए, आपको फिर से B4 select करना है, मगर ध्यान रखिएगा, इस बारी आपको B4 freeze नहीं करना है, तो ये आपने populate कर दिया, आपने bracket close कर दिये, और enter, ये देखिए, इसने हम मैं देदिया है कि ये first value है, आप simply नीचे तक जाएए, copy करिए, और ctrl D, ctrl D हमेशा down होता है, down का मतलब जो भी top में value होगी, आप अगर उसे ctrl D कर देगे, तो वो नीचे तक आपकी सारी की सारी value को drag करतेगा, चाहे वो formula हो, चाहे कुछ हो, तो ये देखिए, यहाँ पे मेर पर बास serial number populate हो गए है, मैं ये देखना चाहूँ, अगर ये serial number sync में आ रहे हैं के नहीं आ रहे हैं, तो मैं यहाँ से 2-3 country हैं select कर लेता हूँ, Finland, Germany and India, भारत माता की जै, तो मैंने select कर लिया, ये देखिए, ये automatically इसने वहाँ पे calculate किया, और हमें इसने 1234567, आपको ये count करने की भी जरूरत नहीं है कि आपने कितने select किया है, यह automatically यहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि आपने कितने select किया है, अब आप और select करके देख लिजिए, ये हमेशा आपको value correct देगा, ये देखिए, 14, तो देखिए friends, ये कितना useful है, serial number हमेशा sync में लाने के लिए, तो आश करिएगा, like button को प्रेस करिएगा, और bell icon को जरूर जरूर प्रेस करिएगा, bell icon इसलिए important होता है, क्योंकि आने वाली कोई भी video, जब भी मैं publish करूं, वो आपको उसकी notification मिल जाए, आपको सबसे पहले पता लग जाए कि मैंने video publish करिए, और आप उसकी knowledge जल्द से जल्द ले सक करिए, so bell icon इसलिए important होता है, so thank you friends, thank you so much for watching this video, have a wonderful day, bye bye